तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है, खास कर जो लोग नए हैं उनके लिए ये ज़्यादा सक्सेसफुल वीडियो हो सकता है, और जो पुराने हैं उनके लिए भी हो सकता है। लेकिन पुराने लोगों को तो बाद में अगर ये चीज़ का सामना करना पड़ता है तो थोड़ा सा वो हैंडल कर लेते हैं, लेकिन जो नए होते हैं उनके लिए ज़्यादा दिक्कत वाली बात है। तो दोस्तों, आज हम जो टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अगर यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि जब भी इस तरह के वीडियो हम अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का जो वीडियो है हमारा कि किसी के झांसे में नहीं आना है। किसी के झांसे में कैसे नहीं आना है वो हम आपको भी बताते हैं, इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे नहीं आना है किसी के झांसे में, क्योंकि आजकल के जो लोग मशीन बेचने वाले हैं और जो नए लोग हैं उनके लिए बहुत दिक्कत वाली बात हो रही है, क्योंकि उनको उतना नहीं समझ में आता है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। वो लालच में आकर के और अपना काम ख़राब कर लेते हैं, अपना पैसा जो भी वो होता है वो बेकार हो जाता है उनका। तो इसलिए आज हमें ये वीडियो बनाना पड़ रहा है, क्योंकि मेरे पास इस तरह का बहुत सा ज़्यादा कमेंट आया है, कॉल्स आए हैं कि आप सर हमें इससे निकलने का कोई रास्ता बताइए, हमारे साथ ऐसे हो गया वैसे हो गया। तो इसीलिए हम ये वीडियो बना रहे हैं कि ताकि आप लोग ये वीडियो देख के, जो लोग अभी इस चीज़ में नहीं फंसे हैं वो देख के सुधर जाएं और इस चीज़ से आप बचें। तो बात क्या है कि आजकल जो लोग भी मशीन, पेपर प्लेट मशीन लगा रहे हैं वो दो तरह के लोग हैं। एक तो अपनी मर्जी से लगा रहे हैं और दूसरा लालच में आके लगा रहे हैं। तो जो लालच में आके लगा रहे हैं उनका काम कभी सफल नहीं होगा, और जो अपनी मर्जी से आ रहे हैं वो तो अपने हिसाब से काम करके सफल हो सकते हैं। लेकिन उसमें आपको दिक्कत कहाँ है, स्टार्टिंग में ही दिक्कत हो जाती है। कहाँ दिक्कत हो जाती है कि जैसे ही आप मशीन लेने को जाते हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखना है आपको, और क्या बात है वो हम आपको बताते हैं। कुछ बात को ध्यान रखना है, इसे अगर यदि आप किसी से मशीन लेते हैं और अगर डीलर आपको ये बात कहता है कि आप मशीन लीजिए हमसे और जितना भी माल बनाते हैं आप बना के हमें दे दीजिए, हम आपसे मशीन वापस बना बनाया माल ले लेंगे, तो आपको इस चीज़ से ही बचना है। इसमें बहुत बड़ा दिक्कत हो चुका है कई लोगों के साथ में, तो इसलिए हम आपको ये चीज़ बता रहे हैं कि ताकि आप भी इस चीज़ में ना फंसे और आप अपना काम अच्छी तरीके से अपने भरोसे कर सकें, क्योंकि जो अपने भरोसे काम करते हैं वो काम ज़्यादा सफल होता है और जो दूसरे के भरोसे करते हैं वो जल्दी सफल नहीं होता है। तो अगर यदि आपको कोई मशीन वाला कोई डीलर कहता है कि आप हमसे मशीन लीजिए और सारा माल बना बनाया हम आपसे ले लेंगे, तो इस चीज़ को आप कभी भी मत मानिएगा, क्योंकि इस चीज़ में दिक्कत हो रही है आजकल ज़्यादा।
सब लोग तो ये चीज़ नहीं कहते, लेकिन कुछ लोग कहते हैं, और जो कहते हैं तो उनके साथ दिक्कत ये होता है कि वो बोलने के साथ आपको विश्वास दिलाने के लिए वो आपसे एग्रीमेंट बनवा लेते हैं कि हम एग्रीमेंट बना देते हैं और आप हमारे साथ जुड़ जाइए, आप हमें जितना ही माल बना के दीजिएगा हम सब आपसे ले लेंगे। तो एग्रीमेंट का नाम लेते हैं, जैसे ही आपका हौसला बुलंद हो जाता है, आपको विश्वास उस पर ज़्यादा हो जाता है कि अगला मेरे साथ एग्रीमेंट कर रहा है तो हम साल दो साल उसके साथ ईजिली आराम से हम काम कर सकते हैं। और वो इतना आपको गाइड कर देगा, इतना आपको बता देगा कि आपके मन में लालच हो जाएगा कि हम महीने का पचास हज़ार आराम से हम कमा सकते हैं। तो इसी चीज़ को आपको ध्यान में रखते हुए करना क्या है कि अगर यदि आप मशीन लेते हैं तो अपने भरोसे लें। आप ना तो एग्रीमेंट के चक्कर में पड़े और ना तो उस मशीन वाले चक्कर में पड़े जो आपको कहता है कि आप बना बनाया माल हमें दीजिए और हम आपसे ले लेंगे, क्योंकि एग्रीमेंट बनाने के बाद आप उसके चंगुल में आ जाते हो। अगर यदि आप माल बनाओ या तो ना बनाओ, उनको अगर आपका एग्रीमेंट तोड़ना होगा तो कहीं ना कहीं से किसी न किसी बहाने से वो एग्रीमेंट तोड़ देंगे और ऐसे तोड़ेंगे कि आपको ही वो फंसा देंगे। तो कुछ लोग तो जो होशियार होते हैं, जो समझदार होते हैं, जो इस चीज़ को हैंडल करना जानते हैं, वो तो अपने आप को हैंडल कर लेते हैं, अपना काम को हैंडल कर लेते हैं और उस डीलर से भी अपना छुटकारा पा लेते हैं। लेकिन जो लोग नए हैं, जो अब एक लाख पचास हज़ार लगा के मशीन किसी तरह से ले आते हैं और जो छोटे व्यापारी जो काम करना स्टार्ट करते हैं, उनके लिए बहुत बड़ा दिक्कत हो जाता है और वो बहुत ही डिप्रेशन में चले जाते हैं। उनको इस चीज़ से बहुत ही नुकसान हो जाता है और बाद में फिर वो किसी भी बिजनेस को करने से घबराते हैं। तो इसीलिए आप उस चीज़ में, उसकी बातों में ना आए कि एग्रीमेंट हम कर देंगे और आप हमसे ही मान लीजिएगा। इस चीज़ पे आपको नहीं आना है, क्योंकि ये चीज़ करने के बाद जब उनको एग्रीमेंट तोड़ना होता है तो वो आप पे उल्टा एफ I R करवा के और फिर आपको फंसा देते हैं और फंसाने के बाद फिर आपसे वो एग्रीमेंट तुड़वाते हैं। तो वो चीज़ में आप ना पड़े, जितना हो सके आप अपने भरोसे पे काम करें, वही आपके लिए बेहतर है। अगर कोई कहता है कि आप हमारे साथ एग्रीमेंट कीजिए मशीन लेने के बाद भी, तो भी आप मत कीजिए, क्योंकि मेरे पास भी आया था ऐसा ऑफर, तो हम वो चीज़ तो आपको कंफर्म क्लियर नहीं बताएंगे, उनका नाम नहीं लेंगे कि कौन थे, लेकिन मेरे पास भी ऐसा ऑफर आया था कि एग्रीमेंट आप हमारे साथ कर सकते हैं और जितना भी आप माल बना के हमें देते हैं आप हमें दीजिए, हम सारा माल आपसे ले लेंगे। लेकिन हम क्यों नहीं दिए, सुनिएगा बात को ध्यान से कि क्यों नहीं दिए। ये हर कोई सोच सकता है इस चीज़ को और हर कोई आइडिया लगा सकता है इस बात को, इनके इस जो वो सवाल करते हैं उस पर कि आप जब आप भी उसी मार्केट में हैं और वो भी वहीं पे हैं और आप भी वही चीज़ बना रहे हैं जो वो बना रहे हैं, आपको भी उतना ही रेट में मिल रहा है जितना रेट में उनको मिल रहा है, तो फिर आपसे वो ज़्यादा सेल कैसे कर सकते हैं, ये बताइए। जब हमारे पास वो कॉल किए तो हम इसी चीज़ को अपने हिसाब हम पहले बैठ के कैलकुलेट किए कि इतना रेट में हम भी ला रहे, इतना ही रेट में वो भी ला रहे हैं, और मार्केट का ये रेट ही है, इससे रेट ऊपर नीचे नहीं हो सकता है, एक दो रुपये का होता है उससे कोई बड़ी बात नहीं है। तो जबकि रेट सब जगह सेम है तो रिक्वायरमेंट भी सब जगह सेम ही होना चाहिए, ये नहीं कि कहीं ज़्यादा कहीं कम।
और अगर यदि कोई किसी को आप माल देते हैं तो जितना में जो जेन्युइन रेट है उतना ही में हर कोई देता है, तो उससे नीचे में कहाँ से कोई करेगा? और वो हमसे उतना रेट में मांग रहा है तो वो फिर कितना में बेचेगा? क्योंकि ज़्यादातर अगर यदि कोई स्टॉक में माल लेता है तो बहुत ही उसका प्राइस लो होता है, और अगर यदि आपसे वो एग्रीमेंट कराता है तो आपको वो प्राइस ज़्यादा बता के एग्रीमेंट कराता है, क्योंकि उसमें उनका फ़ायदा है। जब वो एग्रीमेंट कराते हैं तो आपसे सिक्योरिटी के नाम पे दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, लाख रुपए तक भी ले लेते हैं वो सिक्योरिटी के नाम पे कि आपका इतना सिक्योरिटी मेरे पास रहेगा, और फिर उसी पैसा को वो हड़पने के लिए आप पे वो उल्टा एफ आई आर कर देते हैं एग्रीमेंट के सहारे से। तो इसीलिए आप एग्रीमेंट करने से पहले आप खुद सोचें कि जबकि यही मार्केट है, यही ये सिर्फ हम अपने एरिया की नहीं कर रहे, पूरा इंडिया की बात कर रहे हैं, पूरा इंडिया की बात करें कि जहाँ भी आप जाइए तो अगर इस चीज़ को देखा जाए तो जिस रेट में जिस एरिया में माल मिलता है, जो इसका रॉ मटेरियल है, उसी रेट के हिसाब से माल बिकता भी है जो प्लेट आप तैयार करते हैं। तो जबकि आपको वो एक्स्ट्रा चार्ज, एक्स्ट्रा रेट बता के आपसे वो ले रहा है माल, तो वो कौन से एरिया में उसको जा करके बेचेगा जो कि उसको फ़ायदा होगा, क्योंकि बिना कोई फ़ायदा का कुछ करता नहीं है। तो अगर यदि आपको आपसे वो सही रेट आपसे माल ले रहा है तो आप पहले इस चीज़ को सोचिए कि अगला हमसे रेट वही ले रहा है जो रेट दुकानदार लेते हैं, तो फिर वो कैसे उस माल को आगे बेचेगा। तो ज़रूर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ घोटाला है जिसकी वजह से वो हमसे इस रेट पे माल ले रहा है और एग्रीमेंट कर रहा है। तो इसीलिए इस चीज़ से बचे, लालच से। और अगर यदि आप अपने हिसाब से काम करते हैं, आप अपने आप पे विश्वास करके काम करते हैं, तो आप अपने काम में सक्सेस हो सकते हैं और बहुत जल्द हो सकते हैं और बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, क्योंकि आपका जो अपना काम होगा वो होगा एक पैशन जो कि आपके मन का होगा, और आप अपने आप से कीजिएगा तो ज़रूर उसमें आप दिल से काम कीजिएगा। और अगर यदि आप एग्रीमेंट के सहारे जाते हैं तो ना तो एग्रीमेंट वाला काम होगा और ना आपका खुद से होगा, क्योंकि एक बार आपका एग्रीमेंट टूट गया तो फिर आपका हौसला भी टूट जाएगा, जिससे कि आप बिल्कुल भी आप उस लाइन में नहीं कर सकते हैं। और ये चीज़ ऐसा है, कोई भी बिजनेस हो, अगर एक बार आपके माइंड में इस बात को आता है कि नहीं ये हमसे नहीं होगा, इसमें परेशानी ज़्यादा है, इसमें हम डूब गए, इसमें मेरा पूंजी फंस गया, तो वो काम आपसे कभी नहीं होगा। तो इसीलिए आप अपने भरोसे पे ही मशीन लें और आप अपने भरोसे पे ही मार्केटिंग करें, क्योंकि अगर यदि आपका एक बार मार्केट बन गया तो फिर आपका कोई रोकने वाला नहीं है। और एग्रीमेंट नहीं करने का भी एक फ़ायदा है, अगर यदि आप अपने हिसाब से मार्केट करते हैं तो आपको कभी भी आगे आने वाले समय में आपको कोई भी मात नहीं दे सकता है, कोई भी आपको धोखा नहीं कर सकता है। तो अगर यदि आप मार्केट करते हैं तो मार्केट में आपके कई लोग मिल जाएंगे, कई दुकानदार मिल जाएंगे, कई सारे कस्टमर मिल जाएंगे, जिससे कि अगर आपको एक छोड़ता है तो आप दूसरे के साथ डील कर सकते हैं। और अगर एग्रीमेंट में अगर कोई आप जिसके साथ करते हैं, अगर वो सही भी माल आपसे लेता है और सही भी काम करता है, तो किसी भी टाइम अगर यदि आपसे एग्रीमेंट तोड़ता है तो आप रोड पे आ जाएंगे।
तो फिर आपके लिए कोई ऑप्शन नहीं बचेगा मशीन बेचने के, क्योंकि जब आप उसको माल देते जाएंगे देते जाएंगे आपको लोभ होगा, लालच होगा, फिर आप और मशीन लगा लेंगे और एकाएक अगर जो आपका एग्रीमेंट तोड़ दिया तो फिर आप कहीं के नहीं रहेंगे। तो इसलिए कभी भी आप काम करें तो अपने ऊपर ही काम करें, एग्रीमेंट के भरोसे ना करें। तो उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें।